वर्धा तालुका के भोगांव में उत्तम गालवा स्टील प्लांट में ब्लास्ट फर्नेस 2 फरवरी शाम को वार्षिक रखरखाव के लिए बंद कर दिया गया था। जब भट्टी पूरी तरह से बंद हो गई थी तो भट्टी से राख निकालने के लिए 50 कर्मचारी काम कर रहे थे। चूंकि राख को भट्टी से हटाया जा रहा था। सुबह 10 बजे 38 लोग घायल हो गए जब गर्म हवा के साथ राख के कण उनके ऊपर फेंके गए। इनमें से 28 को सावंगी मेगी के विनोबा भावे ग्रामीण अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इस बीच 10 लोगों को सेवाग्राम के कस्तूरबा अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जिला कलेक्टर विवेक भीमनावर, जिला पुलिस अधीक्षक प्रशांत होलकर, मुख्य कार्यकारी अधिकारी सचिन ओम्बेस, उपविभागीय अधिकारी सुरेश बागले, जिला सर्जन डॉक्टर सचिन ताड़ास, जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर अजय दावाले ने घटनास्थल का दौरा किया और निरीक्षण किया। उन्होंने सावंगी और सेवाग्राम अस्पतालों में भर्ती मरीजों के रिश्तेदार को भी आश्वस्त किया। कलेक्टर ने आश्वासन दिया कि मरीजों को उचित और अच्छा इलाज मिलेगा। उन्होंने परिजन को यह भी बताया कि अगर जरूरत पड़ी तो मरीजों को विशेष चिकित्सा के लिए nagpur के ऑरेंज सिटी अस्पताल में भेजा जाएगा। इस बीच गंभीर चोट वाले 8 लोगों के विशेष उपचार के लिए nagpur के ऑरेंज सिटी अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया गया है। रमाकांत शर्मा, जनसंपर्क अधिकारी उत्तम गलवा ने कहा, उत्तम गालवा मेटालेक्स में भट्टी में गर्म हवा और राख के कारण 38 श्रमिक घायल हो गए। वर्धा के जिला संरक्षक मंत्री सुनील ने घायल श्रमिकों को तत्काल चिकित्सा सुविधा प्रदान करने का निर्देश दिया। इसके अलावा औद्योगिक सुरक्षा और स्वास्थ्य निदेशालय कारखानों अधिनियम 1948 के प्रावधानों के अनुसार अभिभावक मंत्री सुनील केदार ने सरकारी भुगतान नियमों और श्रम नियमों और महाराष्ट्र प्रदूषण के माध्यम से निरीक्षण करके दुर्घटना के लिए जिम्मेदार लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। BCN news के लिए वर्धा से संवाददाता की रिपोर्ट।